Hello student, welcome back to your own channel AJ CLASSROOM. In this lecture we will discuss a numerical on the topic of composite pipe. आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, a steel pipe with 50 millimetre outer diameter is covered with 6.4 millimetre asbestos insulation, जिसका के गिवन है, followed by a 25 millimetre layer of fibre glass, जिसका भी थर्मल कंडक्टिविटी के गिवन है। तो आइए स्टूडेंट, सबसे पहले इसका एक डायग्राम ड्रॉ करते हैं। पाइप का जो क्रॉस सेक्शन होता है वो होता है सर्कुलर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो 50 मिलीमीटर डायमीटर का जो क्रॉस सेक्शन होगा सर्कुलर एरिया, सबसे पहले हम उसको ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये एक 50 मिलीमीटर डायमीटर का क्रॉस सेक्शन हमने ड्रॉ कर लिया। अब इसके ऊपर एक लेयर बना हुआ है जो कि एस्बेस्टस का है, तो उसको भी ड्रॉ कर लेते हैं। ये एक हमने एस्बेस्टस का इंसुलेशन लगा दिया। इसके ऊपर एक फाइबर लेयर का इंसुलेशन लगा हुआ है, तो आइए उसको भी ड्रॉ कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर दो लेयर यहाँ पर आ चुकी हैं। आइए दोनों वैल्यू लिखते हैं। जो पहला लेयर है वो है एस्बेस्टस का, जिसको हमने ए से लिख दिया, और दूसरा लेयर है यहाँ पर फाइबर का, जिसको हम एम से एफ से रिप्रेजेंट कर दे रहे हैं। इस एस्बेस्टस का जो थर्मल कंडक्टिविटी है हमने उसको के वन ले लिया, और इसका थर्मल कंडक्टिविटी हमने यहाँ पर के टू लिख लिया। अब के वन और के टू के हमें वैल्यू गिवन है, तो फर्स्ट के वन यानी एस्बेस्टस का थर्मल कंडक्टिविटी यहाँ पर गिवन है 0.166, और के टू भी हमें गिवन है और वो है 0.0485। ये दोनों गिवन है। आइए बात करते हैं इसके रेडियस की। तो देखिए यहाँ पर इसका तो सेंटर है, इस सेंटर से हम क्या करेंगे, सबके रेडियस को काउंट करेंगे कि आखिर सबका रेडियस हो गया क्या। तो जो पहला जो पाइप है उसका डायमीटर है यहाँ पर, उसका डायमीटर ऑलरेडी उन्होंने दिया वन है। तो देखिए ये तो हो गया हमारा आर वन, और अगर दूसरे लेयर की बात की जाए तो दूसरा लेयर यहाँ होगा और इसकी वैल्यू होगी आर टू, और जो तीसरा लेयर होगा वो यहाँ से है, जो थर्ड एंड आउटर लेयर है, और उसका वैल्यू हो जाएगा आर थ्री। अब देखिए यहाँ पर जो वैल्यू गिवन है उसके हिसाब से कैलकुलेट करते हैं, तो जो आर वन की वैल्यू होगी वो इस डायमीटर 50 मिलीमीटर आउटर डायमीटर का हाफ होगा, यानी ये हो जाएगा 50 बाई टू, ये हो गया यहाँ पर 25 मिलीमीटर, जिसको हम लिख सकते हैं 0.025 मीटर। ये हो गया रेडियस, इंटरनल रेडियस। अब बात करते हैं आर टू के वैल्यू की। तो देखिए जब हम आर टू लिखेंगे तो हमें इसका लेयर का थिकनेस कितना गिवन है, जो ये लेयर गिवन है वो है 25 मिलीमीटर। अब ये, ये तो, अ, अ, 6.5 मिलीमीटर, यानी ये गिवन है 6.5 मिलीमीटर, तो जो आर टू होगा वो हो जाएगा 25 मिलीमीटर प्लस 6.5 मिलीमीटर, 6.4, ये हो गया 31.4 मिलीमीटर। हम इसको मीटर में कन्वर्ट कर देंगे तो R two becomes point zero three one four metre. अब यहाँ से आर टू की वैल्यू आ चुकी है। आइए बात करते हैं, हम आर थ्री फाइंड करते हैं। तो जब हमें आर थ्री फाइंड करना होगा तो उसमें भी क्या करेंगे, ये थिकनेस हम ऐड कर देंगे, और इसकी थिकनेस कितनी गिवन है 25 मिलीमीटर, यानी इसमें हम ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा 31.4 प्लस 25 मिलीमीटर। ये ऐड होकर के यहाँ पर इसकी वैल्यू हो जाएगी 56.4 मिलीमीटर। तो यहाँ से आर थ्री की वैल्यू क्या बन गया, मीटर में कन्वर्ट करेंगे point zero five six four metre. अब देखिए मैं आर वन, आर टू और आर थ्री की वैल्यू को हमने फाइंड कर लिया। अब यहाँ पर देखिए टेम्परेचर की बात की जाए तो ये जो पॉइंट है इस पर टेम्परेचर है टी वन, और ये पॉइंट है इस पर टेम्परेचर होगा टी टू, और आउटर पर टेम्परेचर हो जाएगा टी थ्री। अब बात करते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, कह रहा है ये दो लेयर लगाने के बाद कह रहा है the pipe wall temperature is 393 kelvin, यानी ये जो टी वन की वैल्यू है पाइप वॉल टेम्परेचर टी वन वो आपको गिवन है 393 kelvin, and outside insulation temperature is 311 kelvin, यानी बाहर का टेम्परेचर सबसे आउटर सरफेस का वो है T three is equal to three one one kelvin. Calculate the interface temperature between the asbestos and fibre. अब देखिए जो एस्बेस्टस का लेयर है वो ये रहा और फाइबर का लेयर ये रहा, यानी इनके बीच में इंटरफेस का पॉइंट ये रहा, यानी ये आपसे पूछ रहा है टी टू, तो हमें फाइंड करना है यहाँ पर टी टू की वैल्यू। तो स्टूडेंट्स फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम Heat Transfer का फॉर्मूला लगाते हैं इन दो लेयर पर। इन दो लेयर पर अगर हम Heat Transfer का फॉर्मूला लगाएं तो वो हो जाएगा Q is equal to two pi L in bracket T one minus T two, क्योंकि हम टी थ्री, क्योंकि हम इस पहले पॉइंट से सबसे इंटरनल सरफेस और सबसे आउटर सरफेस के बीच में टोटल Heat Transfer फाइंड कर रहे हैं। अपॉन यहाँ पर देखिए दो लेयर है तो दो थर्मल रेजिस्टेंस लगेंगे। पहला थर्मल रेजिस्टेंस हो जाएगा one upon K one L N, L N का मतलब log base E in bracket R two by R one plus one upon K two in L N R three by R two. अब देखिए यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे। अच्छा, एल की वैल्यू को हम इधर ले आते हैं तो ये हम फाइंड कर सकते हैं क्यू बाई एल, यानी heat transfer per unit length, क्योंकि हमें एल की वैल्यू गिवन नहीं है। चलिए बाकी वैल्यू रख देते हैं, तो टू इंटू पाई की value three point one four, T one की value three nine three kelvin, three nine three minus T three three one one upon, अब देखिए के वन हमें कितना गिवन है, point zero one six six into L N, R two की वैल्यू हमने फाइंड किया था point zero three one four upon R one की value point zero two five bracket close plus one by K two की value one upon point zero four eight five into L N R three upon R two रखना है, तो आर थ्री के वैल्यू हमारे पास है point zero five six four upon R two की value point zero three one four. अब हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे तो क्यू बाई एल, ये तो हमारे पास हमें Heat Transfer रेट पता ही करना है। ऊपर देखिए जब वैल्यू पूरा सॉल्व करेंगे तो यहाँ से जो ऊपर वैल्यू आएगा वो आ जाएगा five one five point two two upon, इस पूरे टर्म को पहले टर्म को एक साथ सॉल्व कर लेंगे, दूसरे टर्म को एक साथ सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा one point three seven three plus twelve point zero seven five. अब यहाँ से जब इसको टोटल सॉल्व कर देंगे तो इसकी वैल्यू हमारे पास आ जाएगा thirty eight point three one watt per metre. अब देखिए बच्चों, यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि ये जो heat transfer per unit length है ये टोटल Heat Transfer है, यानी यहाँ से इस पॉइंट से रेडियली आउटवर्ड जो निकला है तो यहाँ से यहाँ तक ये Heat Transfer हो गया। अब अगर आप कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की बात की जाए तो जो हीट यहाँ से इस लेयर से इस लेयर में बीच में ट्रांसफर हो रहा है वही हीट क्या होगा, आगे कैरी करता है, यानी कि हर लेयर से Heat Transfer रेट इक्वल होगा। तो अगर मैं सिर्फ पहले लेयर की बात करूं जो एस्बेस्टस का लेयर है उससे Heat Transfer का अगर मैं फॉर्मूला लिखूं तो क्या फॉर्मूला बनेगा हमारा, वो बन जाएगा क्यू अपॉन एल और ऊपर होगा टू पाई, अब यहाँ पर होगा T one minus T two, क्योंकि हमने सिर्फ पहले लेयर के लिए लिखा है, अपॉन अब इसी लेयर का हमें रेजिस्टेंस भी लिखना होगा, थर्मल रेजिस्टेंस, तो ये हो जाएगा one upon K one L N R two by R one, ठीक है। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर वैल्यू रख देंगे सबकी, तो two into three point one four into T one की वैल्यू थ्री नाइन थ्री और हमें टी टू की वैल्यू पता नहीं है, है ना, तो हम यहाँ पर टी टू ऐसे ही रख देंगे, इसकी वैल्यू को हमें फाइंड करना है, upon one upon K one, K one कितना है पॉइंट वन सिक्स, यहाँ से one upon point one six six into L N R two की वैल्यू हमने फाइंड किया हुआ था point zero three one four upon R one की value point zero two five. अब देखिए जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्यू बाई एल तो हमने फाइंड कर लिया है और वही Heat Transfer सभी लेयर के बीच में होगा, तो इसकी वैल्यू हमने रख दिया thirty eight point three one और इधर जो है इसको हम क्या करेंगे, पूरा सॉल्व करेंगे। तो देखिए इसको जो हम पूरा सॉल्व कर सकते हैं और हम क्या कर सकते हैं, टी टू के वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ से हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं, टू इंटू थ्री पॉइंट, यहाँ पर पॉइंट है one four in bracket three nine three minus T two upon में देखिए इसको हम पूरा सॉल्व कर लेंगे तो इसकी वैल्यू जाएगा वन पॉइंट थ्री सेवन थ्री। अब हमें इसे सॉल्व करके सीधे डायरेक्ट हमें टी टू के वैल्यू को फाइंड करना है। यहाँ से देखिए जो टी टू आएगा वो आएगा triple one point six degree centigrade ये आ जाएगा और यही हमारा डिजायर्ड आंसर होगा। देखिए यहाँ पर जो आंसर लिखा हुआ था वो आंसर हमने फाइंड कर लिया। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे और टी टू के वैल्यू को हम यहाँ से फाइंड कर लेंगे। होप आपको ये न्यूमेरिकल समझ में आया होगा। लेक्चर के साथ, चैनल के साथ बने रहिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें और पूरा का पूरा heat and mass transfer का सिलेबस यहाँ पर पढ़ाया जाएगा। Okay, all the best.